माँ हमारा पालन पोषण करने के साथ ही हमारे जीवन में मार्गदर्शक और शिक्षक की भी भूमिका निभाती है। हम अपने जीवन में जो भी आरंभिक ज्ञान तथा शिक्षाएँ पाते हैं, वो हमें हमारी माँ द्वारा ही दी जाती है। यही कारण है कि माँ को प्रथम शिक्षक के रूप में भी जाना जाता है। एक आदर्श जीवन के लिए माँ की शिक्षाएँ। हमारे आदर्श जीवन के निर्माण में हमें हमारी माँ द्वारा दी गई शिक्षाएँ काफ़ी महत्व रखती है, क्योंकि बचपन से ही एक माँ अपने बच्चे को नेकी, सदाचार तथा हमेशा सत्य के मार्ग पर चलने जैसी महत्वपूर्ण शिक्षाएँ देती है। जब भी हम अपने जीवन में अपना रास्ता भटक जाते हैं तो हमारी माँ हमें सदैव सदमार्ग पर लाने का प्रयास करती है। कोई भी माँ कभी यह नहीं चाहती कि उसका बेटा या बेटी गलत कार्यों में लिप्त रहे। हमारे प्रारंभिक जीवन में हमें अपनी माँ द्वारा कई ऐसी आवश्यक शिक्षाएँ दी जाती है जो आजीवन हमारे काम आती है। इसीलिए एक आदर्श जीवन के निर्माण में माँ का बहुत बड़ा योगदान माना जाता है। मेरी माँ मेरी सबसे अच्छी शिक्षक, इस बात को मैं काफ़ी गर्व और विश्वास के साथ कह सकती हूँ कि इस दुनिया में मेरी माँ ही मेरी सबसे अच्छी शिक्षक है, क्योंकि मुझे जन्म देने के साथ ही उसने मुझे मेरे शुरुआती जीवन में वह हर एक चीज़ सिखाई जिसके लिए मैं पूरे जीवन उसकी आभारी रहूँगी। जब मैं छोटी थी तो मेरी माँ ने मेरी उंगली पकड़ कर चलना सिखाया। जब मैं थोड़ी बड़ी हुई तो मेरी माँ ने मुझे कपड़े पहनना, ब्रश करना, जूते का फीता बांधना सिखाने के साथ ही घर पर मुझे प्रारंभिक शिक्षा भी दी। जब भी मैं किसी कार्य में असफल हुई तो मेरी माँ ने मुझमें और भी विश्वास जगाया। जब भी मैं किसी समस्या में थी तो मेरी माँ ने हर संभव प्रयास किया कि मैं उस बाधा को पार कर लूँ। भले ही मेरी माँ कोई बहुत पढ़ी लिखी महिला ना हो, लेकिन उसके ज़िंदगी के तजुर्बे से प्राप्त ज्ञान की बातें किसी इंजीनियर या प्रोफेसर के तर्कों से कम नहीं है। आज भी वह मुझे कुछ ना कुछ जो कुछ ज़रूर सिखा पाती है, क्योंकि मैं कितनी ही बड़ी क्यों न हो जाऊँ, लेकिन ज़िंदगी के अनुभव में हमेशा उससे छोटी ही रहूँगी। वास्तव में मेरी माँ मेरी सबसे अच्छी शिक्षक है और इसके द्वारा दी जाने वाली हर एक शिक्षा अनमोल है। उन्होंने मुझे बस प्रारंभिक शिक्षा ही नहीं दी, बल्कि जीवन की जीने का तरीका भी सिखाया है। मुझे इस बात की शिक्षा दी है कि समाज में किस तरह से व्यवहार करना चाहिए। वह मेरे दुख में मेरे साथ रही है, मेरे तकलीफ़ों में मेरी शक्ति बनी है और वह मेरी हर सफलता का आधार स्तंभ भी है। यही कारण है कि मैं उन्हें अपना सबसे अच्छा मित्र मानती हूँ। निष्कर्ष, हम अपने जीवन में कितने ही शिक्षित तथा उपाधि धारक क्यों न हो जाएँ, लेकिन अपने जीवन में जो चीज़ें हमने अपनी माँ से सीखी होती है वह हमें दूसरा कोई और नहीं सिखा सकता। यही कारण है कि मेरी माँ मेरी सबसे अच्छी शिक्षक है, क्योंकि उन्होंने मुझे सिर्फ प्रारंभिक शिक्षा ही नहीं बल्कि मुझे जीवन जीना भी सिखाया है। धन्यवाद। जय हिंद।